साथियों, कोरोना जैसे अद्रश्य और रूप बदलने वाले दुश्मन के खिलाब लड़ाई में सबसे प्रभावी हत्यार कोवीड प्रोटोकॉल है मास्क, दोगज की दूरी और बागी सारी सावधानिया उसका पालन ही है इस लड़ाई में वैक्सिन हमारे लिए सुरक्षा कबच की तरह है आज पूरे विश्व में वैक्सिन के लिए जो मांग है उसकी तुलना में उत्पादन करने वाले देश और वैक्सिन बनाने वाली कमपनिया बहुत कम है, इनी गिनी है कलपना करिए कि अभी हमारे पास भारत में बनी वैक्सिन नहीं होती तो आज भारत जैसे विशाज देश में क्या होता? आप पिछले 50-60 साल का इतिहाद देखेंगे तो पता चलेगा कि भारत को विदेशों से वैक्सिन प्राप्त करने में बसंकों लग जाते थे विदेशों में वैक्सिन का काम पूरा हो जाता था तब भी हमारे देश में वैक्सिनेशन का काम शुरू भी नहीं हो पाता था पोलियों की वैक्सिन हो स्मॉल पॉक्स जहां गाउं में हम उसको चेचक कहते हैं चेचक की वैक्सिन हो है हैपिटाइटिस बी की वैक्सिन हो इनके लिए देश वास्यों ने दसकों तक इंतजार किया था जब 2014 में देश वास्यों ने हमें सेवा का अउसर दिया तो भारत में वैक्सिनेशन का कवरेज 2014 में भारत में वैक्सिनेशन का कवरेज सिर्फ सिर्फ 60 परसंड के आस्पात था 60 प्रतिशत के आस्पात था और हमारी दृष्टी में यह बहुत चिंता की बात थी जिस रप्तार से भारत का टिका करण कारकम चल रहा था उस रप्तार से देश को शत प्रतिशत प्रतिशत का करण कवरेज का लक्षा हासिल करने में करीब करीब 40 साल लग जाते हैं हमने इस समस्या के समाधान के लिए मिशन इंद्रधनुस को लॉंच किया है हमने ताय किया कि मिशन इंद्रधनुस के मातम से युद्धस्तर पर वैक्षिनेशन किया जाएगा और देश में जिसको भी वैक्षिनेशन की जरूत है उसे वैक्षिन देने का प्रयास होगा हमने मिशन मोड में काम किया और सिर्फ सिर्फ पांच छे साल में ही वैक्षिनेशन कवरेज साट प्रतिशत से बढ़कर नब्बे प्रतिशत से भी जादा हो गई है साट से नब्बे यानि हमने वैक्षिनेशन की स्पीड भी बढ़ाई और दायरा भी बढ़ाया हमने बच्चों को कई जान लेनवा बिमारियों से बचाने के लिए कई नए टिकों का भी भारत के टिका करना भ्यान का हिस्सा बढ़ा दिया हमने इसलिए किया क्योंकि हमें हमारे देश के बच्चों की चिंता थी गरीब की चिंता थी गरीब के उन बच्चों की चिंता थी जिने कभी टीका लगी नहीं पाता था हम शत्र प्रतिशत टिका करन कवरेज की तरफ बढ़ रहे थे कि कोरोना वाइरस ने हमें घेर लिया देश नहीं दुनिया के सामने फिर पुरानी आशंकाएं घिरने लगी कि अब भारत कैसे इतनी बड़ी आबादी को बचा पाएगा लेकिन साथियों जब नियत साफ होती हैं निती स्पस्ट होती हैं निरंतर परिश्रम होता है तो नतीजे भी मिलते हैं हर आशंका को दर किनार करके भारत ने एक साल के भीतर ही एक नहीं बलकि दो मेड इन इंडिया वैक्सिन लाउंच कर दी हमारे देश ने देश के वैज्यानिकों ने ये दिखा दिया कि भारत बड़े बड़े देशों से पीछे नहीं है आज जब मैं आप से बात कर रहा हूं तो देश में 23 करोड से जादा वैक्सिन की डोच दी जा चुकी है 23 करोड